हेलो फ्रेंड्स, मैं Rita k Creations पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए ये खूबसूरत सा Design लेकर आई हूँ। ये Design आप जेंट्स स्वेटर, बच्चों के स्वेटर, लेडीज कार्डिगन किसी पर भी बना सकते हैं। और ये Design बनकर देखिए बहुत ही खूबसूरत लगता है और ये Design बनाना बहुत ही आसान है। इस Design के लिए हमने चार के मल्टीपल से फंदे लेने हैं, उसमें तीन एक्स्ट्रा फंदे हम ऐड करेंगे। इस Design के लिए हमने ये पंद्रह फंदे लिए हैं। ये हमारी पहली सिलाई है सीधी साइड से, तो हमने ये दूसरे रंग का वूल अटैच कर लिया है। तो अब हम दूसरे रंग से ये तीन फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर हम तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे। अब हम ये उल्टी साइड आ गए। ये हमारी Design की दूसरी सिलाई है। हमने पहला फंदा उतार लेना है। अब दो फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। ये बिना बुने वाला फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे। अब तीन फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, आखिर के तीन फंदे हम उल्टे बुनाई करेंगे। अब हम ये सीधी साइड आ गए। ये हमारी Design की तीसरी सिलाई है सीधी साइड से। तो पहला फंदा हम उतार लेंगे, दो फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे।
अब हम ये उल्टी साइड आ गए, ये हमारी Design की चौथी सिलाई है। तो आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा हमने उतार लिया, धागे को पीछे की तरफ करेंगे, दो फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे, धागे को अपनी तरफ करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा पीछे करके तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, धागे को अपनी तरफ करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, फिर धागे को अपनी तरफ करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे करके दो फंदे सीधे बुनाई करेंगे, आखिर का एज स्टिच हम उल्टा बुनाई करेंगे। अब ये हमारी Design की पांचवी सिलाई है सीधी साइड से, तो अब हम इसको पहले वाले रंग से बुनाई करेंगे। तो आप ध्यान से देखिए, अब हम एक फंदा सीधा बुनाई करेंगे पहले वाले रंग से, ये बीच वाला फंदा हम बिना बुने उतारेंगे। अब हम तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, आखिर का एक फंदा हम सीधा बुनाई करेंगे। अब ये हमारी छेवीं सिलाई है उल्टी साइड से। तो हमने पहला फंदा उतार लिया बिना बुने, ये फंदा भी हमने बिना बुने उतारना है क्योंकि ये हमने पहले बिना बुने उतारा था। अब हम तीन फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, आखिर का एज स्टिच भी हम उल्टा बुनाई करेंगे। अब ये हमारी सातवीं सिलाई है सीधी साइड से। तो पहला फंदा हमने बिना बुने उतार लिया, इस फंदे को भी हम बिना बुने उतारेंगे। अब हम तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, आखिर का एच स्टिच भी हम सीधा बुनाई करेंगे। अब ये हमारी आठवीं सिलाई है उल्टी साइड से। तो देखिए पहला फंदा हमने उतार लिया, ये बिना बुने वाला फंदा भी हमने उतार लेना है। धागे को पीछे की तरफ करेंगे, अब तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, धागे को अपनी तरफ करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, धागे को आगे की तरफ करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, धागे को अपनी तरफ करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, आखिर का एच स्टिच हम उल्टा बुनाई करेंगे। ये देखिए ये हमारा आठ सिलाइयों का पैटर्न है। इन्हीं आठ सिलाइयों को हमने बार-बार रिपीट करना है। अब फिर से हमने ये दूसरे रंग से जैसे हमने Design की पहली सिलाई बनाई थी सेम वैसे बनानी है। ऐसे ये खूबसूरत सा Design आप किसी भी प्रोजेक्ट पर बनाएं। Please like, share and subscribe करें। धन्यवाद।